हेलो दोस्तों, सभी भाइयों को जय हिंद। दोस्तों, अपन इस वीडियो में बात करेंगे BSF head constable radio mechanic के बारे में। तो दोस्तों, काफ़ी कैंडिडेट को डाउट है कि ओबीसी का जो कट ऑफ है वो यूआर से ज़्यादा कैसे चला गया। तो दोस्तों, मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा बीएसएफ की तीन रिक्रूटमेंट का, जिसके अंदर जो है यूआर का जो कट ऑफ है वो ओबीसी से कम गया है और ओबीसी का यूआर से ज़्यादा गया है। तो दोस्तों, इसमें दो रीज़न होते हैं। पहला रीज़न तो दोस्तों ये कि ओबीसी की एक तो वैकेंसी का कम होना, प्लस में दोस्तों यूआर में 18 से लेके 25 साल तक एज ली जाती है। और दोस्तों एक तो रीज़न होता है इसमें कम एज वाले कैंडिडेट कम मिलते हैं, उसके बाद ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं दोस्तों ज़्यादा एज वाले, यानी इसमें ओबीसी के अंदर लेते हैं 18 से 28 साल। तो दोस्तों 18 से 28 साल के बीच दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट होते हैं, इस कारण ओबीसी की कट ऑफ हाई चली जाती है, क्योंकि दोस्तों वो यूआर की कट ऑफ में तो जा नहीं पाते एज के वजह से, क्योंकि अगर एज यूआर की कट ऑफ में वही जाएगा दोस्तों जो 18 से 25 साल जिसकी एज है दोस्तों, वही कैंडिडेट यूआर की कट ऑफ को पार करेगा। अदरवाइज दोस्तों वो अपनी खुद की ही कैटेगरी में रहेगा। दोस्तों यह एक बीएसएफ का रूल है, आप किसी भी रिक्रूटमेंट में देख सकते हैं। दोस्तों मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। चलो दोस्तों मैं अगली रिक्रूटमेंट का आपको दिखा देता हूँ। ये तो अपनी ही रही रही बात एच सी रेडियो मैकेनिक की। और दोस्तों ये कट ऑफ है, एक रिक्रूटमेंट आई थी कुछ समय पहले, अभी उसका दोस्तों ज्वाइनिंग भी हो चुका है कुछ दो तीन दिन पहले ही। तो दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं कि लाइनमैन की बात करते हैं इसमें। तो दोस्तों इसमें ओबीसी की देख लो आप 73 मेरिट गई है और यूआर की 47। दोस्तों इसमें भी यही रीज़न है और अपने हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक में दोस्तों यही है। और दोस्तों एक रिक्रूटमेंट मैं आपको और दिखाता हूँ। दोस्तों एक रिक्रूटमेंट ये है, ये आई थी दोस्तों 2021 में पैरामेडिकल स्टाफ की। दोस्तों किसी भाई ने दिया होगा तो उसको पता भी है, पैरामेडिकल स्टाफ की दोस्तों रिक्रूटमेंट आई थी। इस समय इनके दोस्तों ट्रेनिंग स्टार्ट है, फ़िलहाल ट्रेनिंग चली हुई है दोस्तों इनका। तो दोस्तों इसमें भी बात करते हैं कांस्टेबल कैनल मैन का। दोस्तों कांस्टेबल कैनल कैनल मैन के अंदर आप देख सकते हैं कांस्टेबल कैनलमैन के अंदर यूआर की 45 मेरिट गई थी इसमें और ओबीसी की 46। तो दोस्तों इसमें यूआर की 9 वैकेंसी थी और ओबीसी की दो वैकेंसी थी दोस्तों इसमें। इस वजह से दोस्तों दो नहीं दोस्तों इसमें शायद एक ही वैकेंसी थी और का, काफ़ कैंडिडेट भी काफ़ी थे। तो दोस्तों इस कारण वो एज एज का जो एरिया होता है दोस्तों यूआर का वो होता है 18 से 25 और जिसकी दोस्तों 25 से ज़्यादा एज है और जो ओबीसी के अंदर आता है तो दोस्तों वो खुद की कैटेगरी में रहेगा। ऐसे काफ़ी कैंडिडेट हो जाते हैं दोस्तों, इस कारण से ओबीसी की जो मेरिट जो है वो इंक्रीज हो जाती है। दोस्तों इसके बाद एक रिक्रूटमेंट में आपको एक और दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए, ऑल डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे इसी वीडियो में दोस्तों। दोस्तों ये रिक्रूटमेंट हाल में ही थोड़े दिन पहले ही इसका फिजिकल मेडिकल सब कंडक्ट करवा लिया गया है दोस्तों। अभी इसका दोस्तों फाइनल मेरिट आने वाली है बीएसएफ वाटर विंग का। काफ़ी कैंडिडेट को इंतज़ार है दोस्तों इस मेरिट का। तो दोस्तों ये है उसके रिटन एग्जाम की जो है कट ऑफ है दोस्तों। तो आप दोस्तों इसमें देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। यूआर की 61 गई है दोस्तों और यहाँ ओबीसी की गई है 64, इसमें भी दोस्तों ज़्यादा चली गई है। और दूसरी बात करते हैं दोस्तों, इसमें यूआर यूआर के अंदर 41 गई है एसआई मास्टर के लिए और ये है कांस्टेबल क्रू के लिए नीचे वाली। तो दोस्तों इसमें भी 53 गई है, आप देख सकते हैं एसआई मास्टर में ओबीसी की। और इससे नीचे दोस्तों एक और दिखा देता हूँ मैं आपको, 36 मेरिट गई दोस्तों यूआर की एसआई इंजन ड्राइवर के लिए और इसमें 39 गई है दोस्तों ओबीसी की। दोस्तों मेरा मकसद यही था दोस्तों वीडियो बनाने का कि काफ़ी कैंडिडेट को डाउट हो रहा था कि सर यूआर की कट ऑफ जो है ओबीसी से कम क्यों चली गई। तो दोस्तों यही रीज़न था, आपको अच्छी तरह समझ आया होगा। धन्यवाद दोस्तों। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर आपको अच्छा लगता है कि कोई सही इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ प्रोवाइड किया किया जा रहा है। अदरवाइज़ दोस्तों आप अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।